कुछ दिनों से सुर्खियों का हिस्सा बने हुए हैं।
जब से सलमान को जान से मारने की धमकी मिली है उसके बाद से उन्होंने पब्लिक प्लेस पर जाना कम कर दिया है और उनकी सुरक्षा को काफी बढ़ा दिया गया है। सलमान को कुछ समय पहले लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने जान से मारने की धमकी दी थी। बिश्नोई समाज के लोग काले हिरण को भगवान का अवतार मानते हैं। सलमान पर काला हिरण मारने का आरोप है। 24 साल पहले फिल्म hum saath saath hain की शूटिंग के दौरान सलमान जब शिकार के लिए गए थे उस समय से मामला सामने आया था। काले हिरण को मानने वाले बिश्नोई समाज ने अब कानकानी गांव में काले हिरण का बड़ा सा स्मारक बनाने का फैसला लिया है।
ऐसी ही खबरों के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।